बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में। और आज की इस वीडियो देखने वाले हैं जो भी छात्र, देखिए हमने कुछ पार्ट में डिवाइड किया था, आपको पता होगा। और जो आपका जिसे कहते हैं प्राथमिक स्वास्थ्य एवं चिकित्सालय स्वास्थ्य, ये फिर प्राथमिक चिकित्सालय एवं स्वास्थ्य के नाम से जो पेपर आपका बनता है B A B S C B com वालों के लिए, सेकंड सेमेस्टर के लिए कंपलसरी सब्जेक्ट है। यहाँ से क्वेश्चन आपके बन रहे हैं, सौ क्वेश्चन आएंगे जिसमें से आपको तीस प्लस करना है और तीस प्लस आप यदि कर देते हैं तो एक आप टॉपर की लिस्ट में आ जाते हैं। जी हाँ, तीस प्लस आप करते हैं तो आप सिर्फ पास हो सकते हैं, लेकिन आपको पास नहीं होना है। पास के साथ साथ टॉपर भी बनना है और जब टॉपर बनोगे तो आपको एट्टी फाइव परसेंट प्लस, मतलब कि एट्टी फाइव क्वेश्चन प्लस करने होंगे, तब आप कंपलसरी। यदि आप इसकी पी डी एफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो पी डी एफ का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। हमारी वेबसाइट है paperhacker डॉट इन, आपका जो क्लास है उस क्लास वाले बटन पर टच करके आप अपने नोट्स को डाउनलोड कर पाएंगे बड़े आसानी से, ठीक है। तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा paperhacker डॉट इन को। और जितने भी चैनल हमारे रिलेटेड हैं होम पेज पर जा करके चैनल को सारे, जैसे कि B A by paper hacker, B S C by paper hacker, B com by paper hacker, M S C by paper hacker, B Ed by paper hacker, B L by paper hacker, जितने भी Paper Hacker हैं सबको सब्सक्राइब कर लो यार, ठीक है। आपका भाई बहन high school inter B A B S C B com कुछ भी कर रहा है, उन्हें सबको बता दो कि वो भी, उनकी भी क्लास स्टार्टिंग हो गई है, वो भी तैयारी करना स्टार्ट कर दे, हाई स्कूल इंटर वाले सब कुछ, ठीक है। अब देखिए हमने पिछहत्तर क्वेश्चन हमने क्लियर करते हैं। हमने पार्ट सिक्स में जो हमारी वीडियो थी पार्ट सिक्स थी उसमें, अब हम पार्ट सेवन की बात करेंगे। हमारी पार्ट क्या बेटा, सेवन। पार्ट सेवन में हमने क्या क्या देखने वाले हैं वो ध्यान से देख लो। पहला क्वेश्चन है कि पैंतालीस से पचपन वर्ष की स्त्रियों की जनन क्षमता बाधित होती है जिसे कहते हैं। देखो जब बाधित हो जाती है, जब पैंतालीस से पचपन वर्ष की जब महिला हो जाती है, स्त्री हो जाती है, तो उनकी जनन क्षमता खत्म हो जाती है, वो जन्म बच्चे नहीं दे पाती हैं, ठीक है। तो वो उनकी जो अवस्था है उस अवस्था को किस नाम से जाना जाता है, तो उसको याद रखना सभी लोग एक बार नोट कर लेना। Option number C is right रहेगा, जिसे कहते हैं मेनोपे मेनोपोज जो आ, स्टेज कह सकते हैं, स्टेज को अवस्था बोलते हैं या पोजीशन कह सकते हैं, अवस्था में कहेंगे। तो option number C is right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यान से देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है एड्स रोग संबंधित होता है। तो एड्स रोग किससे संबंधित होता है? देखो जब एड्स कब होगा बेटा, जब एड्स तब होगा जब आप जनन करोगे, मतलब क्या क्या करोगे, जब तुम आप लोग ज्यादा सेक्स करोगे। अब देखो जनन एक दूसरे जब मतलब क्या ना, एक एक से अधिक, मतलब दो या दो से अधिक लोगों के साथ आप सेक्स करते हैं, दो या दो से अधिक लोगों के साथ, तीन चार लोगों के साथ सेक्स कर देते हैं, तो आपको क्या हो जाता है, एड्स हो जाता है। और एड्स किस वायरस के कारण, तो एच आई वी एक वायरस होता है, उसके कारण एड्स हो जाता है। और इसका इलाज अभी तक कोई भी ढूंढ नहीं पाया है। बस इसके कुछ संक्रमण को कम तो कर सकते हैं, लेकिन पूर्ण तरीके से उसका इलाज अभी तक हमारे इंडिया या फिर कहीं भी नहीं है। तो प्लीज़ यार जब भी करो तो किसी भी सेफ्टीज का यूज़ करके, नॉर्म्स वगैरह का यूज करके आप ये करिए, वैसे आपको करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो एड्स रोग संबंधित बहुत ज़्यादा है, इस बात को आपको थोड़ा सा नॉलेज में रखना है। तो ये जनन तंत्र से रिलेटेड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है। सभी लोग एक बार कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे।
जी हाँ बिल्कुल सही है, तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं और तेईस जोड़ी का मतलब होता है तेईस इंटू दो। जी हाँ बिल्कुल, जिसे कहेंगे छियालीस गुणसूत्र होते हैं। कितने होते हैं? छियालीस गुणसूत्र, जिसमें से बाईस जोड़ी सेम होते हैं और जो एक जोड़ी बचता है, एक जोड़ी गुणसूत्र जिसे कहते हैं, या फिर एक्स एक्स हो सकता है, और यदि एक्स वाई होता है, मतलब एक्स एक्स है तो वो क्या होगा, वो लड़की होगी, और एक्स वाई है तो वो लड़का होगा। आई राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है परिवार नियोजन से आप क्या लाभ है। देखो परिवार नियोजन का मतलब होता है अपने बच्चों को निश्चित बनाना, मतलब दो या दो से बच्चे से ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। तो कह सकते हैं परिवार नियोजन का जो अर्थ होता है वो होता है कि बच्चों में पर्याप्त अंतर, मतलब कि आप एक बच्चा एक आज किया है तो दो साल बाद एक बच्चा आप करें, दूसरा बच्चा दो साल बाद करें, ठीक है। इस तरीके से आपको क्या है, नियत अंत, बच्चों में आपको पर्याप्त अंतर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक कर दिया उसके बाद तुरंत डाला, फिर एक साल और बाद निकाल दिया, फिर डाला, फिर एक बाद एक साल निकाल दिया, तो ऐसा नहीं करना, ठीक है। ये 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 नियोजन के खिलाफ हो जाएगा, हमें लाभ बताना है। तो ये यौन संक्रमण से बचाव, आप यौन संक्रमण जैसे कि आप कॉन्डोम का यूज कर रहे हैं, इस तरीके से कह सकते हैं कॉन्डोम का यूज कर रहे हैं, या फिर गर्भनिरोधक दो गोलियों का यूज कर रहे हैं, तो इसमें से आपको परिवार नियोजन कहलाएगा। वहीं एन माता, देखो कह रहा है माता और बच्चों का उचित स्वास्थ्य, तो कोई बच्चा हुआ और उसके मानव माता और उनके जो बच्चा पैदा हुआ उसका दोनों का स्वास्थ्य रखना, ये सभी हमारे परिवार नियोजन के अंतर्गत आते हैं, ये आप सभी लोग जानते होंगे। उसके बाद एक हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यान से देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, अस्सीवां क्वेश्चन है, कह रहा है यौन शिक्षा आरंभ होती है, तो यौन शिक्षा जो आरंभ होती है वो कहाँ से होती है, आपको ये बताना है। सभी लोगों का आंसर एक बार कमेंट सेक्शन में आ जाना चाहिए। यौन शिक्षा आरंभ होती है कहाँ से होती है? जी हाँ, तो कहेंगे प्राथमिक शिक्षा। जी हाँ, कहेंगे प्राथमिक शिक्षा स्तर से होती है, प्राथमिक शिक्षा स्तर से होती है। तो ऑप्शन नंबर सभी का ए आना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया, ध्यान से देखिए, इक्यासीवें क्वेश्चन बोला है जनसंख्या शिक्षा का पूर्ववत संबोधन था। तो जनसंख्या शिक्षा का जो पूर्ववत संबोधन था वो किसका था? समस्या आप कहेंगे, और यहाँ देखिए ऑप्शन कई है आपके सामने, एक बार इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। वो था यौन शिक्षा। जी हाँ, जिसने भी ऑप्शन नंबर सी को लॉक किया है बिल्कुल परम सत्य आंसर है, यौन शिक्षा था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोला गया है कि शरीर में जो किडनी होती है उसका कार्य क्या होता है, या फिर वृक्क का कार्य क्या होता है। जी हाँ, वृक्क का कार्य क्या होता है या फिर किडनी का कार्य क्या होता है, एक बार आप सभी लोग बताएंगे। किडनी का कार्य क्या होता है? जी बिल्कुल, बहुत ही बढ़िया। वो होता है अपशिष्ट पदार्थों को उत्सर्जित करना, मतलब कि बाहर निकालना, जो हमारी बॉडी में बेकार के हानिकारक पदार्थ हैं उनको मूत्र के माध्यम से बाहर निकालना। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है एड्स किसके द्वारा होता है? तो एड्स बेटा क्या होता है, ये एक वायरस होता है, ठीक है, बैक्टीरिया नहीं बोलेंगे, वायरस बोलेंगे। और ये कौन सा वायरस होता है? H I V. H I V एक वायरस होता है, ठीक है, ठीक है ना, सबको याद रखना है, एच आई वी एक वायरस होता है, ठीक है, इस बात को याद रखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एड्स होने का कारण क्या होता है? एड्स कब होगा, एड्स कब होता है, एक बार मुझे बताएंगे सभी लोग, एड्स कब होता है बताइए। तो बेटा एड्स तब होता है जब आप संक्रमित रक्त के द्वारा, मान लीजिए किसी व्यक्ति को पहले से एड्स है, पहले से ही एड्स है और आप उसका ब्लड अपने अंदर चढ़वा लेते हैं, तब क्या होगा, तब क्या हो जाएगा बेटा, आप एचआईवी ग्रसित हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि वो पहला पहले से ही एचआईवी ग्रसित है। दूसरा क्या है कि संक्रमित सुई, मान लीजिए किसी कोई संक्रमित व्यक्ति है और उसने अपना इंजेक्शन लगवाया है, उसके बाद आप भी अपना इंजेक्शन लगवा लेंगे तो आप भी संक्रमित हो जाएंगे, वही इंजेक्शन लगवा लेंगे तो, ठीक है, उसकी सुई आपके अंदर घुस जाएगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि असुरक्षित यौन संबंध, जैसे कि आपसे असुरक्षित का मतलब है आपने क्या किया, कंडोम का यूज़ नहीं किया या फिर आ, किसी और सेफ्टी का यूज़ नहीं किया, तब आप क्या हो गए, एड्स से एड्स होने का कारण होता है। जब आप कंडोम यूज़ नहीं करेंगे तो एड्स होगा, पक्की बात है, यदि दो से अधिक बार लोगों के साथ करेंगे तो। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है प्रवस की प्रथम अवस्थाएं क्या होती है। प्रवस का मतलब होता है एक कष्ट होता है, प्रवस का मतलब होता है कष्ट, उसका आपसे प्रथम अवस्था पूछा गया है। प्रथम अवस्था क्या होता है, वो होता है विस्फारण, याद रखिए विस्फारण कहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, प्राकृतिक प्रवस को कहते हैं, प्राकृतिक जो प्रवस होती है उसको क्या कहा जाता है, सब लोग के बाद कमेंट सेक्शन में बताएंगे। प्राथमिक जो प्रा, सॉरी प्राकृतिक प्रवस होता है उसको क्या कहा जाता है, उसे बेटा स्वाभाविक प्रवस बोला जाता है, स्वाभाविक प्रवस बोला जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एक बार कमेंट सेक्शन में सभी लोग आंसर देंगे। बोल रहा है निम्नलिखित में से किस माध्यम से एड्स रोग का विषाणु एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में पहुंचता है? तो रक्त से भी पहुंचता है, ठीक है, गंदे पानी पीने से नहीं, गंदे पानी पीने से आपका गंदा पानी आप पीते हैं तो नहीं पहुंचेगा, या अगर आप बासी भोजन खाने से ये गलत हो जाएगा। तो हम ऑप्शन केवल ए को लाइक करेंगे, केवल रक्त द्वारा हम क्या होता है एड्स का वायरस एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंच सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एड्स संक्रमित रोगी द्वारा उपयोग की हुई सुई, की हुई देख रहा है, उपयोग की हुई किसी वस्तु को एड्स नहीं फैलता। तो आप कहोगे कि एक है जिसको व्यक्ति को एड्स हो चुका है, वो एड्स से संक्रमित है, मतलब एक व्यक्ति को एड्स हो गया है, ठीक है, उसके द्वारा उपयोग की गई कोई भी वस्तु, किसी भी वस्तु से एड्स नहीं फैल सकता है, बिल्कुल फैल सकता है। मान लीजिए उसने कुछ सुई का यूज किया है तो एड्स फैल जाएगा, ठीक है, यौन संबंध वो बनाएगा तो भी एड्स फैल जाएगा, लेकिन नहीं फैलता है, वो हमसे कह रहा है नहीं फैलता है, मतलब यौन संबंध बनाएगा तो बेटा क्या होगा, बिल्कुल तरीके से एड्स फैल जाएगा, ठीक है। उसके बाद में दूसरे व्यक्ति महिला में पहुंच जाएगा वो एड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब महिला जब किसी और के साथ करेगी तो उसके अंदर पहुंच जाएगा वो एड्स, ठीक है, वो वो वायरस पहुंच जाएगा, इस तरीके से काम करता है। और क्या है, रक्त देखो स्थान, देखो स्थापन का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह रक्त को स्थापन करना। यदि रक्त को स्थापन करता है तो भी पहुंच जाएगा, ठीक है। और संयुक्त सिरंज जब यूज करेंगे, मतलब कोई प्रयुक्त एक व्यक्ति को पहले से प्रयुक्त हो चुकी है, उसको सिरंज को आप यूज करते हैं दोबारा से, तो आप एड्स से ग्रस्त हो सकते हैं। लेकिन नहीं की जब बात कर रहा है तो आप हो गए सार्वजनिक चिकित्सालय। यदि कोई एड्स है, एड्स से रिलेटेड कोई व्यक्ति है, वो किसी पेशाब या मल कहीं त्यागता है, ठीक है, पोटी त्यागता है, तो फिर उसमें आप भी उस लेटरिन में जाकर या फिर टॉयलेट में जाकर आप पेशाब या टॉयलेट मल त्यागते हैं तो आपको एड्स नहीं होगा, ऐसा एड्स नहीं होने वाला। तो यही चीज़ें नहीं फैलता है तो आप हो गए सार्वजनिक चिकित्सा से, ठीक है, जो शौचालय द्वारा नहीं फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एच आई वी विषाणु का माध्यम नहीं है? ऐसा कौन सा है जो एच आई वी का माध्यम नहीं है? तो कहोगे लार बिल्कुल नहीं है, लार नहीं होता है, रक्त बिल्कुल होता है। यहाँ कह रहा है वीर्य, ये फिर रोगी माँ का दूध, ये भी नहीं हो सकता। और भी यहाँ आपको रक्त कहेंगे कि माध्यम नहीं है, सॉरी माध्यम नहीं है हमसे पूछा है, माध्यम नहीं की बात की गई है, यहाँ हमने कुछ और ही पहचान लिया, रोग नहीं है, नहीं बोला गया है। देखो यहाँ, ठीक है, ध्यान से देखिए एक बार, ये हमसे पूछा गया है नहीं है, तो नहीं है ये हमें बताना है। तो वो है बेटा रोगी माँ का दूध से कभी क्या है एच आई वी नहीं फैलता है, लार के द्वारा फैल सकता है, रक्त के द्वारा फैल सकता है, वीर्य के द्वारा फैल सकता है, लेकिन रोगी के जो रोगी यदि माँ है और वो अपने बच्चे को दूध पिलाती है तो वो वायरस वहाँ तक नहीं पहुँचेगा। जी हाँ, अटैक नहीं करेगा, बच्चे पर अटैक नहीं करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसे किससे एड्स नहीं फैलता है? तो किस चीज़ से एड्स नहीं फैलता है? कह रहा है एड्स के रोगे, देखा यार रोगी से हाथ मिलाने से एड्स नहीं फैलता है, तो बिल्कुल सही, हाथ मिलाओगे तो नहीं फैलेगा, लेकिन यौन संपर्क करने से एड्स फैलता है, ये बिल्कुल सही बात है, ठीक है। लेकिन हमारा हाथ नहीं फैलने की बात कर रहा है तो ये बिल्कुल option number A is right रहेगा। और आप प्रयुक्त सिकंजी को आप सिरंज का आप यूज करोगे एड्स रिलेटेड तो आपका एड्स फैलेगा, लेकिन ऑप्शन नंबर नहीं फैलने की बात की गई है तो ऑप्शन नंबर ए को लॉक कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है एड्स है एक, बताइए एड्स एक क्या है वो आपको बताना है। एक कैसी समस्या है वो आप हो गए चिकित्सकीय सह सामाजिक समस्या है, तो ऑप्शन नंबर हम सी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है एड्स से बचने का क्या उपाय है? यदि आपको एड्स से बचना है तो आपको क्या करना होगा ये बताइए। यदि आपको एड्स से बचना है तो आपको क्या करना होगा, एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। चार ऑप्शन आपके सामने है। यदि आपको एड्स से बचना है तो आपको क्या करना होगा? जी हाँ, आपको क्या करना होगा मुझे एक बार बताइए। सभी लोग एक बार कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे, क्या करना होगा यदि आपको एड्स से बचना है तो आपको क्या करना होगा। आपको एड्स रोग कह रहा है, देखो एड्स रोग से ग्रसित महिला महिलाएं जो है उनको गर्भधारण ना करें, वो क्या है, वो गर्भधारण ना करें, ठीक है, तब आप एड्स से बच सकते हैं। यदि गर्भधारण करेंगे तो वही दिक्कत होएगी। उसके बाद में बोल रहा है कि जो सुरक्षित जो यौन संबंध है वो बन, ठीक है, बनाएं। यदि आप सुरक्षित बनाओगे, जैसे कि आप कंडोम्स वगैरह का यूज करोगे तो आपको एड्स नहीं फैलेगा, या फिर आ, किसी और चीज़ सेफ्टी का यूज करोगे तो। वहीं आपसे पूछा गया है कि एच आई वी संक्रमित रोगों द्वारा प्रयुक्त सिरिंज का प्रयोग ना करें। यदि किसी को हमने एक इंजेक्शन लगाया है एच आई वी द्वारा और वही व्यक्ति किसी और को इंजेक्शन लगा देता है उसी इंजेक्शन का यूज करके डॉक्टर, तो आपको एच आई वी फैल सकता है। तो उपरोक्त ऑप्शन नंबर डी को हम लॉक करेंगे। नेक्स्ट एक क्वेश्चन बोला गया है, ध्यान से देखेंगे सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में, देखो बोल रहा है कि भारत में सर्वप्रथम, ठीक है, क्या कह रहा है, भारत में सर्वप्रथम एड्स रोगी का पता किस शहर में लगा था? तो सबसे पहले एड्स जो रोगी मिला था वो कौन से शहर में मिला था, ये आपको बताना है। तो 93 का जो रहने वाला है वो रहेगा पुणे में। जी हाँ, वो मिला था पुणे में, पुणे में मिला था, ठीक है। वो कहाँ मिला था बेटा? पुणे में मिला था। इस तरीके आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए। उसके बाद में दूसरा क्वेश्चन बोला गया है, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है, आप मुझे एक बार बताएंगे। विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो आप सभी का आंसर आना चाहिए। जो विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है वो 1 दिसंबर को मनाया जाता है। एड्स दिसंबर जो मनाया जाता है वो 1 दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। एड्स दिवस जो मनाया जाता है वो 1 दिसंबर को मनाया जाता है। यहाँ कह रहा है एच आई वी आक्रमण करता है, तो एच आई वी कहाँ पर आपको आक्रमण करता है, किस चीज़ को नष्ट करता है सबसे पहले बॉडी में? तो आपको टी फोर लिम्फोसाइट्स को खत्म करता है। वो वायरस जो होता है वो टी फोर लिम्फोसाइट्स को सबसे पहले खत्म करता है, ये उसका कार्य होता है। वहीं आपसे पूछा गया कि एच आई वी नष्ट करता है, तो किसको आपको नष्ट करेगा, किस चीज़ को नष्ट करता है एच आई वी वायरस? तो आपको प्रतिरक्षा, प्रतिरक्षा तंत्र को सबसे ज़्यादा प्रभावित पहुंचाता है और उसे नष्ट कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि एलिसा परीक्षण किस रोग के पहचान में किया जाता है? तो एक है एलिशा परीक्षण जो होता है वो किस रोग के पहचान में किया जाता है? तो वो एड्स रोग के परीक्षण में किया जाता है। तो एड्स रोग का तभी पता लगा सकते हैं कौन से परीक्षण के द्वारा, तो आपको ये एलिशा, एलिशा जो परीक्षण है उसके द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि एच आई वी द्वारा होने वाला रोग कौन सा है? तो एच आई वी द्वारा कौन सा रोग हो जाता है? तो आप हो गए वो हो जाता है एड्स। ऑप्शन नंबर डी को लॉक कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी लोग एक बार कमेंट सेक्शन में आंसर जरूर देते रहिए और आप एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये पार्ट नंबर हमारा 7 है, पार्ट नंबर 7 है, ठीक है। उसके बाद में हम पार्ट 1 पार्ट 2 इस तरीके से हमने डिवाइड किए हैं सारे। आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपनी वेबसाइट का दे रखा है, paper hacker डॉट इन, जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है एड्स का, एड्स का विषाणु संचरित होता है, तो एड्स का जो विषाणु संचरित होता है वो कहाँ से होता है बताइए।
बिल्कुल सही है। एड्स का जो एड्स का विषाणु संचरित होता है वो कहाँ से होता है? तो आप सभी का आएगा उपरोक्त सभी से होता है, रक्त आधान से होता है, लैंगिक संपर्क से होता है और सिरंजों के उपयोग से, सदुष जो सदूषित मतलब कि जो दूषित है पहले से ही लगा चुके हैं उनके यूज़ करने से, ठीक है। तो ये चीज़ संपर्क आपको कहेंगे, ऑप्शन नंबर डी को इज़ राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, एक बार इस क्वेश्चन को देखेंगे सभी लोग और वीडियो को लाइक कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा यौन संक्रमित रोग है? तो सबसे ज़्यादा यौन संक्रमित की बात की जा रही है, तो ऐसा कौन सा रोग है जो यौन से मतलब सेक्स करने के बाद फैलता है? तो आप सभी का आंसर आना चाहिए। क्या आएगा बेटा? सभी 101 क्वेश्चन का आंसर देंगे उपरोक्त सभी को। जी हाँ, जैसे हर्पिस भी एक हमारा एड्स संबंधी रोग होता है और साथ ही साथ जो जो सिफिलिस होता है वो भी होता है और सुजांक रोग भी एक होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यौन संक्रमित रोग का उप उपचार ना करने पर क्या हो सकता है? तो यौन जो यौन संक्रमित रोग का यदि आप उपचार नहीं करते हैं तो आपकी मृत्यु हो सकती है, ये क्लियर है, ठीक है। यदि आप नहीं करोगे तो आपकी मृत्यु हो जाएगी, साथ ही साथ आप बांझपन रहेंगे, आपके बच्चे पैदा नहीं होंगे और आप नपुंसकता रहेंगे। नपुंसक मतलब आपका जो है इच्छाएं खत्म हो जाती हैं सेक्स करने की। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि एक हमें कीटाणु का नाम बता रहे हैं और ये बहुत ज़्यादा फेमस भी है, ठीक है, जिसे हम कहते हैं ट्रेपोनिमा, ट्रेपोनिमा पेडी पैलिडम, ठीक है, ट्रेपोनिमा पैलिडम जो नामक एक कीटाणु होता है उसे फैलने वाला यौन संक्रमित रोग कौन सा होता है? तो ये कीटाणु का नाम है, एक बैक्टीरिया कह सकते हैं, उसका नाम है, ठीक है। और ये किस आ, कौन सा रोग यौन संबंधित रोग फैलाता है? तो आप कहोगे वो कहलाता है फिसिलिस, एक रोग है, इसको ये वायरस, ये कीटाणु है वो या बैक्टीरिया कह सकते हैं, वो इसको फैलाता है, जिसे कहते हैं ट्रेपोनिमा पैलिडम। ये एक वायरस है, एक कीटाणु है जो सिफिलिस यौन संबंधित रोग को जन्म देता है, ठीक है, इस तरीके से बोल सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ क्वेश्चन बोला गया है, एक सौ चारवां क्वेश्चन को देखा जाए तो बोला गया है निम्न में से कौन सा यौन संक्रमित महिला रोग का लक्षण है? तो यौन संक्रमित महिला रोग का जो लक्षण आप देखने को मिलता है कि महिलाओं में हम कैसे देखें कि जो यौन संबंधित कुछ रोग हैं इनको, तो आप कहोगे सबसे पहले एक आता है हमारा जिसे कहते हैं ऑप्शन नंबर हमें डी को राइट करेंगे पहले तो ये तीनों सही है चारों। पहले जैसे बोला गया है कि महिला जन आंग में जो जननांग होता है, महिला का जो जननांग वो दुर, आ, कह सकते हैं दुर्भाग्ययुक्त स्राव और मवाद आना, मतलब यदि आपके किसी महिला को क्या है आ, कह सकते हैं किसी महिला को यदि वो एड्स है, ठीक है, एच I V virus से ग्रसित है, ठीक है, संक्रमित रोग है, यौन संबंधित रोग है, संक्रमित रोग है किसी महिला को, तो उसके योनि से क्या हुआ कि एक कह सकते हैं गंधयुक्त शराब एक मल टाइप का निकलेगा, एक गंदगी टाइप की निकलेगी वहाँ, ठीक है, एक गंदगी टाइप की निकलेगी। वहीं आपसे बोला गया है नेक्स्ट, महिला की जो नाभि है एवं योनि के बीच दर्द होगा। जो नाभि है और योनि होती है उनके बीच में क्या होगा, मान लीजिए यहाँ योनि है और यहाँ नाभि है, इसके बीच में दर्द होगा यदि वो संक्रमित होगी। सही बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और महिला के जो प्रजनन अंग, जो जनन अंग होता है उसमें क्या है, आसपास सूजन आ जाएगी। ये ये इनके लक्षण होते हैं जो आपको यौन संक्रमित महिला रोग लक्षण आपको देखने को मिलते हैं। वहीं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 105वां क्वेश्चन देखा जाए तो बोल रहा है यौन संक्रमित रोगों का कारण क्या होता है, तो वो होता है बेटा देखो ये सबसे ज़्यादा वायरस के द्वारा फैलते हैं, ये सबसे ज़्यादा होते हैं वायरस के द्वारा भी फैलते हैं, जैसे कि एच आई वायरस हो गया, जीवाणु के द्वारा और प्रोटोजोआ के द्वारा फैलने वाले ये यौन संबंधित रोग हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यौन संक्रमित रोग मुख्य रूप से फैलता है, तो सबसे ज़्यादा तो मुख्य रूप से फैलता है, वो किसके द्वारा फैलता है ये हमसे पूछा गया है, तो वो होता है वैश्यवृत्ति द्वारा खुलता है। वैश्यवृत्ति का मतलब है हम लोग जब सेक्स करते हैं तब उसके द्वारा ये यौन संक्रमित रोग फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यौन संक्रमित रोग को फैलने से रोका जा सकता है, तो आप किसके द्वारा रोक सकते हैं, तो आप कहोगे व्यायाम करें या फिर संयम करें या फिर आप कह सकते हैं पौष्टिक भोजन करें या फिर विटामिन करने से। तो याद रखिए जो जो संयम होता है उससे करने से, जैसे कि आप संक्रमित रोग से कब रोक सकते हैं, जैसे कि आप यदि आप कंडोम्स का यूज़ करते हैं, कुछ ऐसे जो प्रोटीन्स जो आ रहे हैं मार्केट में काफ़ी, तो उनका यूज़ करते हैं तो आप संक्रमित रोग से बच सकते हैं। तो इस तरीके से आपको ये यूज़ करना है। तो आज की वीडियो आपको कैसे लगी एक बार कमेंट सेक्शन में आप मुझे ज़रूर बताइए। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और दोस्तों को शेयर करेंगे। बाकी इसके पार्ट नंबर जो आपकी बात की जाए, पार्ट नंबर एट की, पार्ट नंबर एट में ये सारे ख़त्म हो जाएंगे। हमारे पास जो क्वेश्चन बचे हैं वो हमारे टोटल जो क्वेश्चनों की संख्या फिफ्टी सेवन बची है, वो हम लोग पार्ट एट में करेंगे, ठीक है। तो आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, bye bye, take care.